हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आज आपका हमारे चैनल में। इसी के साथ आज की दर्दनाक घटना Govandi से देखने को मिल रहा है। बालकनी का हिस्सा गिरने से बच्चे की मौत हो गई है। Trombay के चीता कैंप एरिया में दो मंजिला घर की बालकनी गिरने से चार वर्षीय बच्चे की मौत हो गई है, जबकि दो अन्य लोग घायल भी हुए हैं। मुंबई फायर ब्रिगेड के अनुसार शनिवार को हुई इस घटना में कुल तीन लोग जख्मी हो गए थे। बच्चे का नाम प्रणव माने बताया जा रहा है, जो चार साल का था। जब बालकनी का हिस्सा गिरा तो उसे गंभीर चोटें आई थी और तुरंत उसे Govandi के शताब्दी हॉस्पिटल में भर्ती कराया गया था, जहां पे इलाज के दौरान उसे मृत घोषित कर दिया गया है। तो कुछ इस प्रकार की घटनाएं तेज़ी से बढ़ते जा रही है। लगातार आम जनता को कहा जा रहा है जितनी भी पुरानी इमारतें हैं उन्हें फिर से मरम्मत करा के रिनोवेशंस कराया जाए, नहीं तो इस प्रकार के बड़े हादसे होते रहेंगे। लगातार देखने को मिला है कि ये दूसरी बड़ी घटना है जो इमारत के हिस्से गिर रहे हैं और लोग घायल हो रहे हैं।